Hello, welcome to my channel. आज हम gulabjamun बनाएंगे। बहुत ही इजी मेथड है और ट्रस्ट मी, आप इसको एक बार ट्राई करोगे ना, बाहर वाले gulabjamun से बहुत ज़्यादा अच्छे लगेंगे आपको। मतलब उसके बाद आप बाहर के खाओगे ना तो बोलेंगे नहीं नहीं, मेरे को तो घर वाले ही चाहिए, मतलब जो मैंने बनाए थे वैसे वाले, है ना। तो मैंने यहाँ पे मावा लिया है और 400 ग्राम के आसपास मेरा मावा था और 5 चम्मच मैंने यहाँ मैदा डाला है। हमें ज़्यादा नहीं डालना, कुछ कुछ लोग आधी आधी क्वांटिटी भी डाल देते हैं, तो इतना नहीं यूज़ करना है। और 3 स्पून मैंने मिल्क पाउडर यूज़ किया है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, कोई ज़रूरी नहीं है, आप चाहे तो डाल सकते हैं। इससे ना टेस्ट थोड़ा सा अच्छा आ जाता है, इसलिए मैंने इसको यूज़ किया है। अब देखिए सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके एक डो प्रिपेयर करेंगे। डो में थोड़े से क्रैक्स लग रहे थे, बिल्कुल, अ, सॉफ्ट और स्मूथ डो चाहिए हमें, तो इस वजह से मैंने इसको अगेन नीड कर दिया है 1 स्पून मैदा ऐड करके। अब देखिए अच्छे से इसको नीट करने के बाद मैं आपको दिखा दूँगी, बिल्कुल अच्छे से कंसिस्टेंसी हो गई है, मतलब परफेक्ट लग रहा है हमारा डो। तो मैंने ना थोड़ा सा डो निकाल लिया है, या बोलूँ थोड़ा सा जो मावा है वो निकाल लिया है, और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लिए थे, काजू बादाम, वो ऐड कर दिए। आप अपनी इच्छा से कोई भी ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा मैंने फूड कलर लिया है, यहाँ आप ऑरेंज फूड कलर ले सकते हैं, मैंने ऑरेंज, अ, लेमन येलो लिया था। हाँ, थोड़ा सा इलायची पाउडर इसमें डाला है और इन सारी, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब एक छोटी सी बॉल बना के हम लोग देख लेंगे कि ये फट तो नहीं रहे ना। होता क्या है कि आप सारी बॉल प्रिपेयर कर लोगे, फिर आप जब उसको है ना डालोगे ना मतलब फ्राई में, तो फटने लग जाता है। इसलिए पहले हम एक बॉल डाल के देख लेंगे, तो इससे क्या है हमारी मेहनत वेस्ट नहीं होगी, वरना वापस उसको डो में थोड़ा सा मैदा ऐड करना पड़ेगा और मेहनत डबल हो जाती है। तो ये देखिए मैंने इसको फ्राई कर लिया है, बिल्कुल परफेक्ट था। तो अब मैंने जो डो है उसमें से, अ, जैसे हम पेड़ा बनाते हैं ना, थोड़ा सा इसको फ्लैट कर दिया है बॉल बना के, उसके अंदर ये जो स्टफिंग है ना इसको डाल देंगे। फिर इसको अच्छे से उसको अंदर पैक कर लेंगे, स्टफ़ कर लेंगे और फिर इसको फिर से रोल कर लेंगे। ये देखिए मतलब हाथों में घुमा लेंगे ना, ऐसे रोल करना है, ठीक है। तो ये हो गया। अब देखिए इसी तरह से बाकी के जो बॉल्स हैं वो भी मैंने प्रिपेयर कर लिए हैं। ऐसे बोल सकते हैं हमारी जो gulabjamun है वो मैंने प्रिपेयर किए हैं। तो अब हम इसकी चाशनी बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने हाफ बाउल शुगर लिए है, मतलब जितनी शुगर ले रहे हो ना उससे आधा आपको पानी लेना है, ठीक है। तो मेरे पास क्या पहले से है ना चाशनी पड़ी थी पहले की, मतलब पता नहीं राजभोग की या किसी की बची हुई थी, तो फिर मैंने वही डाल दी है। अब चाशनी बनाने कैसी है, बस इतनी कि वो चिपचिपी सी हो, गाढ़ी चाशनी बिल्कुल नहीं बनानी होती है, वरना हमारे जो gulabjamun है ना उसके अंदर तक चाशनी नहीं पहुंच पाती है। तो आपको बिल्कुल पतले रखनी है, चिपचिपी सी रखनी है बस। बाकी जो भी आप थोड़ा पानी या शुगर अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से जो छिलके होते हैं ना इलायची के, वो और थोड़ा सा पाउडर डाल दिया था। अब मैंने इसको फ्राई कर लिया है। तो यहाँ फ्राइंग के लिए मैंने घी यूज़ किया है, आप चाहे तो ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है, बट जो टेस्ट है ना अच्छा वाला वो घी से ही आता है। तो ये देखिए मैंने बॉल्स डाल दी है। एक चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि इसको जब हम हिलाते हैं ना तो इसको ज़्यादा नहीं हिलाना। मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट किया तो ऐसा लग रहा होगा, पर आराम आराम से, वरना वो फट सकते हैं ना, इसलिए। तो ये देखिए मतलब कितने प्यारे लग रहे हैं ना, ऐसे लगता है कि जैसे अभी खा लूँ, मतलब इतने बड़े हो गए, ऐसा लग रहा है जैसे वीडियो में एडिटिंग तो नहीं कर ली ना, एडिटिंग मतलब ऐसे कि दिख मतलब बनाए अलग थे और अलग हो गए। तो देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ना।
बिल्कुल हम लोग बाहर खाते हैं ना शादियों में, नॉर्मली शादियों में ही खाते हैं, तो वहाँ जैसे लग रहा है। तो अब इनको करना क्या है कि चाशनी को भी आपको गरम-गरम रखना होता है और उसके बाद गरम-गरम ही उसके अंदर डाल देना है, तो चाशनी अंदर तक जाती है। मैंने इनको ओवरनाइट रखा है, आप 4 से 5 घंटे भी आराम से रख सकते हैं। ओवरनाइट तो क्या पूरा एक शाम को बनाया था और अगली शाम को ही देखा, टाइम ही नहीं मिला फिर। तो ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। मैं आपको इसको कट करके दिखाऊंगी। जो स्टफिंग करते हैं ना उससे इसका मज़ा ना डबल हो जाता है, मतलब जब खाते हैं तो फिर वो ड्राई फ्रूट्स मुंह में आते हैं ना तो बहुत मज़ा आता है। तो आप इसको ना एक बार ट्राई कीजिएगा। ये देखिए चाशनी बिल्कुल अंदर तक गई है। अगर चाशनी अंदर तक नहीं जाती ना तो मज़ा नहीं आता है। gulabjamun बनाते टाइम अगर हम दो चीज़ों का ध्यान रखते हैं ना तो बिल्कुल परफेक्ट बनते हैं। एक तो अगर आप जैसे कि 100 ग्राम मावा ले रहे हैं ना तो आपको 1 चम्मच मैदा यूज़ करना है, ठीक है। और दूसरा ये कि जब आप फ्राई करते हो ना तो आपकी चाशनी भी गर्म होनी चाहिए, बिल्कुल गरम-गरम गुला-, gulabjamun जो है ना वो चाशनी के अंदर आपको डाल देना है। तो इससे जो चाशनी है बिल्कुल अंदर तक जाएगी, मतलब gulabjamun उसको बिल्कुल अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेंगे। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो ना तो मेरे चैनल को Like, share और subscribe ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching.